नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारे आज के चैप्टर का टाइटल है the address. दोस्तों, ये चैप्टर मार्गो मिनको ने लिखा है और ये स्टोरी काफ़ी सेंसिटिव एंड इमोशनल है। इस स्टोरी में वॉर के उस भयानक रूप को दर्शाया गया है जब वॉर में सब कुछ खो जाने के बाद इस चैप्टर की मेन कैरेक्टर यानी ऑथर को वॉर के सारे पेनफुल एक्सपीरियंसेस और मेमोरीज़ को पीछे छोड़कर बड़ी हिम्मत से आगे बढ़ने का निर्णय लेना पड़ता है। दोस्तों, ये स्टोरी मुझे लगता है कि सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं है, बल्कि जब आप इसे इमेजिन करेंगे तो आपको फील होगा कि लाइफ में सब कुछ भुलाकर आगे बढ़ना कितना मुश्किल होता है। इस चैप्टर से आपको अपनी रियल लाइफ में भी हिम्मत मिलेगी और आगे बढ़ने का अवसर आपको दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये स्टोरी तीन कैरेक्टर्स के आसपास घूमती है। पहली है मिसेस एस, जो कि एक रिच जूइश लेडी थी। नंबर सेकंड है मिसेस डॉर्लिंग, जो कि एक नॉन जूइश लेडी थी। और नंबर थर्ड है मिसेस एस की डॉटर यानी हमारे इस चैप्टर की ऑथर, जिनको वर्ल्ड वॉर टू में अपनी माँ और मिसेस एस और अपने घर को खोना पड़ा। एक्चुअली हुआ ये था कि जब जर्मन फोर्सेस ने वर्ल्ड वॉर टू में हॉलैंड पर कब्ज़ा कर लिया था, तब वहाँ जूइश लोगों को मारा जाने लगा और उन्हें घरों व देश से बाहर निकाला जाने लगा, जिससे उनकी लाइफ बदतर हो गई थी। इसी बीच राइटर की मदर की ही एक जानकार लेडी थी, उन्होंने ये सजेशन दिया कि जब तक हालात ठीक नहीं हो जाते तब तक वो अपने घर की कीमती चीज़ें उनके पास रखवा दे और बाद में जब सब ठीक हो जाए तो वो अपनी सारी चीज़ें वापस उनसे ले ले। तो ऑथर की मदर के मरने से पहले वो ऑथर को हॉलैंड में उसी लेडी के घर का एड्रेस बताती है, जिसका एड्रेस होता है फोर्टी सिक्स मार्कोनी स्ट्रीट, यानी house number forty six Marconi street. तो ये लेडी बेसिकली दोस्तों वही मिसेस डॉर्लिंग है जो कि एक नॉन जूइश लेडी थी और ये मिसेस एस की एक्वेंटेंस थी। हालांकि जब ऑथर की मदर उसका साथ छोड़ जाती है तो वो अपनी मदर की मेमोरीज से जुड़ी उन चीज़ों को लेने के लिए उसी एड्रेस पर जाती है और इसीलिए इस चैप्टर का नाम the address भी पड़ा है। अब दोस्तों, इस चैप्टर की शुरुआत में हमें ये बताया गया है कि ऑथर अपनी माँ के बताए हुए एड्रेस यानी house number forty six Marconi street पर पहुंचती हैं और उस घर की लेडी यानी मिसेस डॉर्लिंग डोर ओपन करती हैं। इससे पहले वो कुछ बोले, ऑथर बोलती है, क्या आप मुझे अभी भी जानती हैं? इसके रिप्लाई में मिसेस डॉर्लिंग कहती हैं, नहीं, मैं तो आपको नहीं जानती। तो नरेटर कहती है कि मैं मिसेस एस की डॉटर हूँ। इतना कहने पर मिसेस डॉर्लिंग के चेहरे के एक्सप्रेशंस में कोई ख़ास फ़र्क नहीं आता और बस वो नरेटर को घूरती रहती है। नरेटर सोचती है शायद उससे गलती हो गई है, उसने गलत डोरबेल बजा दी है, लेकिन एकदम उसकी नज़र मिसेस डॉर्लिंग के ग्रीन कार्डिगन पर पड़ती है जो उन्होंने पहना हुआ था। वो ऑथर की माँ का ही था और अब वो श्योर हो जाती है कि वो सही घर में घुसी है। वो फिर मिसेस डॉर्लिंग से पूछती है, क्या आप मेरी मदर को जानती हैं? इस पर मिसेस डॉर्लिंग कहती है, तुम वापस आ गई? मुझे लगा था कि कोई वापस नहीं आएगा। इस पर ऑथर कहती है कि सिर्फ मैं ही हूँ जो वापस आई हूँ। मिसेस डॉर्लिंग कहती हैं, मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। फिर नरेटर कहती है, मैं स्पेशली यहाँ ट्रेन से आई हूँ और कुछ देर आपसे बात करना चाहती हूँ। इस पर मिसेस डॉर्लिंग कहती हैं, माफ़ करना, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती और ये कन्वीनियंट टाइम भी नहीं है बात करने का। और वो सावधानी से डोर क्लोज़ कर देती है ताकि उसके घर में कोई डिस्टर्ब ना हो। अब राइटर के पास वापस जाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता, तो वो घर की नंबर प्लेट पर फिर देखती है जिस पर नंबर 46 लिखा होता है। राइटर बेचारी स्लोली स्लोली स्टेशन की तरफ वापस जाती है। अब उसके दिमाग में वही सब मेमोरीज़ घूमने लग जाती हैं जब कई साल पहले वॉर के बीच में मिसेस डॉर्लिंग उनके घर आती थी और डेली कुछ ना कुछ उनके घर से ले जाती थी। एक दिन वो सारी सिल्वर की चीज़ें अपने साथ ले गई थी और सारी एंटीक प्लेट्स। राइटर की उस टाइम मिसेस डॉर्लिंग को कुछ बोलने की हिम्मत नहीं हुई थी, क्योंकि वो यही दिलासा देती थी कि राइटर और उसकी फैमिली की सारी प्रीशियस चीज़ें सेव करना ज़रूरी है, जिन्हें वो अपने पास अमानत के तौर पर रख रही है, नहीं तो वर्ल्ड वॉर में सब चला जाएगा। एक बार राइटर ने अपनी मदर से पूछा भी था, क्या आप इस बात से एग्री हैं कि मिसेस डॉर्लिंग को सारी चीज़ें अपने पास रखनी चाहिए? उसकी मदर ने रोते रोते जवाब दिया, फ़िलहाल जो ज़रूरी है वही करना पड़ रहा है। हर टाइम मिसेस डॉर्लिंग जब भी राइटर के पास आती थी, उनके घर पर आती थी, तो एक पूरा का पूरा सूटकेस भर के साथ ले जाती। यही सारी मेमोरीज राइटर के दिमाग में फिर से आ रही थी और वो स्टेशन जाते हुए आसपास के प्लेसेस को ज़्यादा अटेंशन नहीं देना चाहती थी, क्योंकि वो फिर से अपने शहर की जानी पहचानी स्ट्रीट्स और घरों को देखकर उन मेमोरीज़ को याद करे जिन्हें याद करके उसे दुख के अलावा कुछ नहीं हासिल होगा, वो ये सब नहीं करना चाहती थी। और ऐसे करते करते वो स्टेशन की तरफ पहुंच गई। जैसे ही राइटर ट्रेन में बैठती है, उसे फिर से अपने पास्ट की वही बातें याद आती हैं कि कैसे मिसेस डॉर्लिंग उनके घर आती थी। जब राइटर की मदर ने फ़र्स्ट टाइम उसे मिसेस डॉर्लिंग से इंट्रोड्यूस करवाया था, उस टाइम मिसेस डॉर्लिंग ने ब्राउन कोट और एक हैट पहनी थी और उनके हाथ में एक हैवी सूटकेस था जिनमें राइटर के ही घर का सामान वो ले जा रही थी। उस टाइम पहली बार राइटर को उनके घर का एड्रेस नंबर 46 मॉर्कनी स्ट्रीट पता चला था। युद्ध के ख़त्म हो जाने के बाद राइटर को उन सारी चीज़ों में कुछ इंटरेस्ट नहीं था, बल्कि उसे डर था कि अगर वो चीज़ों को दोबारा देखेगी तो उसे फिर वही पुरानी मेमोरीज याद आएंगी, क्योंकि उन सारी चीज़ों के साथ उसका कनेक्शन था जो अब खो चुका था। खैर, समय बीतता गया और चीज़ें नॉर्मल होती गई और एक दिन अचानक राइटर को लगा कि वो सारी चीज़ें जिन्हें वो पीछे छोड़ आई थी, जो कि उसकी मदर की मेमोरी से रिलेटेड थी, वो उन्हें वापस देखना चाहती है, उन्हें फ़ील करना चाहती है और उन्हें याद रखना चाहती है। अब राइटर ने दोबारा मिसेस डॉर्लिंग के घर जाने के लिए डिसाइड किया। जैसे ही वो दोबारा मिसेस डॉर्लिंग के घर पहुंची तो उनकी लगभग पंद्रह साल की बेटी ने दरवाज़ा खोला। तो राइटर ने पूछा, क्या आपकी मदर घर पर हैं? जिसके रिप्लाई में उस गर्ल ने बोला, नहीं, वो कुछ सामान लाने गई हैं। तो राइटर ने बोला, कोई बात नहीं, मैं वेट करूँगी। अब मिसेस डॉर्लिंग की बेटी घर के अंदर एंटर होने लगी।
और उसके पीछे पीछे राइटर भी अंदर लिविंग रूम तक जाने लगी। राइटर उस गर्ल के पीछे पीछे जाती है। वहाँ उसे मिरर के साथ एक ओल्ड फैशन हनुका दिखाई देता है। दोस्तों, हनुका एक कैंडल होल्डर होता है जो बेसिकली पहले के टाइम पे काफ़ी यूज़ किया जाता था, जैसे आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब जैसे ही राइटर उस गर्ल के पीछे जा रही होती है, तभी वो लिविंग रूम में एंटर हो जाते हैं। वहाँ राइटर को बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज लगता है, जिस तरह से बहुत बुरी तरीके से चीज़ें रखी हुई होती हैं, उन्हें देखकर राइटर को काफ़ी दुख पहुंचता है। फर्नीचर बहुत गंदा हुआ पड़ा होता है, चारों तरफ ह्यूमिड स्मेल होती है और इससे राइटर का इंटरेस्ट और ज़्यादा कम हो जाता है। सडनली राइटर टेबल के पास चेयर पर बैठ जाती है और उस टेबल पर पूरे तरीके से ढके हुए वुलन क्लोथ को टच करती है और रब करने लगती है। जैसे ही उसे वो रब करती है, उसके फिंगर्स हल्की सी गर्म हो जाती हैं और राइटर को याद आता है कि इस कपड़े पर कहीं ना कहीं एक बर्न मार्क था जो कभी रिपेयर नहीं हुआ। उसके बाद वो बच्ची राइटर से टी के लिए पूछती है और वाइट कलर के एक पॉट से टी डालती है, जिसके ऊपर गोल्डन कलर का एक बॉर्डर होता है। और फिर वो एक बॉक्स ओपन करती है और उसमें से स्पून्स निकालती है। ये सारी चीज़ें राइटर के लिए नई नहीं हैं, क्योंकि ये सब उसी की होती हैं। और जब राइटर ये सब सोच रही थी, तभी उसे वो बर्न मार्क भी टेबल के कपड़े पर मिल जाता है। तभी राइटर उस लड़की को बताती है कि उसकी मदर ने बताया था कि जब हम जिस कटलरी में खाना खाते थे वो बेसिकली सिल्वर की थी। सिल्वर के स्पून, सिल्वर के फॉक्स और इवन नाइफ भी। उसके बाद राइटर बताती है और कहती है, मैं शर्त लगा सकती हूँ कि तुम्हें पता नहीं होगा कि वो सारी चीज़ें सिल्वर की ही हैं जो तुम्हारे पास हैं। बच्ची कहती है, मतलब हम जिस कटलरी को यूज़ करते हैं वो सिल्वर की है? अब वो बच्ची चेक करने के लिए ड्रॉर को ओपन करती है, क्योंकि वो देखना चाहती थी कि जो कटलरी को वो यूज़ करते हैं क्या वो वाकई सिल्वर की है। जैसे ही वो ड्रॉर को ओपन करती है और राइटर उस कटलरी को देखकर एकदम से खड़ी हो जाती है और अब उसका रुकने का और वहाँ मन नहीं करता, क्योंकि उसे अपनी ट्रेन पकड़नी होती है। दूसरा रीज़न ये होता है कि जिन चीज़ों को वो इतने इंटरेस्ट से देखने आई थी वो चीज़ें अब अपनी वैल्यू खो चुकी थी, क्योंकि वो चीज़ें उसकी मदर की याद दिलाती थी जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। और वो सारी चीज़ें जिस इंटरेस्ट से उनके अपने घर में रखी होती थी, जिस तरीके से यहाँ पे उनकी हालत थी, ये देखकर भी उसे काफ़ी दुख पहुँचता है। तीसरी चीज़ होती है कि इन सब चीज़ों को रखने की जगह भी राइटर के अब नए रेंटेड अपार्टमेंट में नहीं थी और राइटर उस घर से बाहर आ जाती है और उस एड्रेस को फिर से देखती है जिस पर लिखा होता है 46 मार्कोनी स्ट्रीट। और अब वो फाइनल फैसला लेती है कि इस एड्रेस को याद रखना अब उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। उसके लिए अब इम्पॉर्टेंट यही है कि वो इस एड्रेस को भूल जाएगी। वो पूरी पूरी कोशिश करेगी कि वो इस एड्रेस को भुला दे। और दोस्तों, यहाँ पर ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है।
दोस्तों, इस स्टोरी से हमें यही पता चलता है कि स्टोरी की स्टार्टिंग में जो एड्रेस राइटर के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, स्टोरी के लास्ट में उसी एड्रेस को भूलना राइटर के लिए इम्पोर्टेंट हो गया। यानी जिन चीज़ों को राइटर वापस लाना चाहती थी, जिन्हें फ़ील करना चाहती थी, जिनसे उसकी मेमोरीज जुड़ी हुई थी, अचानक से वो सारी चीज़ों की वैल्यू राइटर के सामने ख़त्म हो गई। क्योंकि आखिर थी तो वो चीज़ें ही, और अब क्योंकि उसकी माँ इस दुनिया में नहीं रही तो राइटर के लिए मूव ऑन करना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हुआ। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारा ये चैप्टर की समरी ख़त्म हो जाती है। उम्मीद है दोस्तों आपको इस चैप्टर की समरी समझ में आ गई होगी। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan. थैंक यू दोस्तों।